नमस्कार बहनों और भाइयों, एक बार फिर मैं हेमा।
और मैं अंजना। पिछली बार जैसा कि हमने प्रॉमिस किया था, Rashmi Rathi के प्रथम सर्ग को लेकर आपके सामने उपस्थित है। और क्या बोलना है?
और you know अंजना, मैं तुमको ये बताना चाहूंगी कि Rashmi Rathi का तो आज हम पहला सर्ग पढ़ेंगे और उसके बारे में कुछ बात भी करेंगे, लेकिन तुम्हें मैं ये बताऊं कि ये जो किताब है Rashmi Rathi, आ, मेरे यहाँ ये जो पिछले साल पूरा टोटल लॉकडाउन लगा था मार्च में, जब व्हेन पहला कोविड का फर्स्ट वेव हिट हुआ था, तो अमेजॉन की लास्ट डिलीवरी हमारे घर में थी Rashmi Rathi. और मैंने Rashmi Rathi को ड्यूरिंग लॉकडाउन ही दो तीन बार पढ़ा, और तुमको ये बताऊं कि हर बार जोर जोर से पढ़ा, क्योंकि दिनकर जी की जो कविताएं हैं, तुम तो जानती हो कि मन में पढ़ने वाली कविताएं नहीं है।
अरे हाँ, क्योंकि वो जोश और वो जो वीर रस का आनंद है ना, वो जोर से पढ़कर ही आता है।
बिल्कुल।
और लेकिन Rashmi Rathi ने तुम्हें क्यों फैसिनेट किया इतना?
तो एक्चुअली uh, ये जैसा कि हम पहले भी बता चुके हैं कि after that Balakot air strike इनका कुछ कोट uh, हुआ था, तो मैंने एक, ए, पर इसके काफी दिनों बाद किसी ने मुझे एक फॉरवर्ड भेजा था, uh, कुमार विश्वास जी का एक क्लिप था। I really enjoy उनकी कविता का पढ़ने की शैली और उनकी कविताएं मुझे बहुत अच्छी लगती हैं। तो उन्होंने इसका एक अंश, कृष्ण की चेतावनी के कुछ लाइनें, पूरा भी नहीं, थोड़ा सा पढ़ा था, तो I was so fascinated. तो मैंने फौरन उसको गूगल किया और कृष्ण की चेतावनी तो ऑनलाइन पढ़ ली, पर फिर then किताब पढ़ने का मन किया तो I got it and it was, I mean, it is mind blowing. The, the book, I mean, every word, every line, it is amazing.
हाँ बिल्कुल, कालजयी जिसे कहते हैं ना, कालजयी, एकदम टाइमलेस एजलेस कविता है।
एकदम, एकदम,
तो अ, अच्छा, तो तुमने आप पिछली बार हमने जब नर्मदा की यात्रा मतलब करी थी, पद यात्रा अमृतलाल वेगड़ जी के साथ साथ, तो तुम्हें याद होगा कई जगह हमारी मुलाकात महाभारत के पात्रों से हुई थी, है ना? कहीं पांडवों से हुई थी और अ, एकलव्य से हुई थी और अश्वत्थामा से हुई थी।
बिल्कुल। हम्म।
तो अ, Rashmi Rathi तो कर्ण के चरित्र पर आधारित है, है ना? कर्ण के जीवन के जो महत्वपूर्ण मोड़ थे उनको एक तार में पिरोया है दिनकर जी ने, और उससे मतलब हमारे समाज की वास्तविकता हमें मिरर दिखाया जिसे कहते हैं, है ना?
हाँ। हम्म। सही बात है।
हाँ, तो और कर्ण पे कितनी सारी किताबें लिखी गई हैं। कर्ण जो है बहुत ही मतलब फैसिनेटिंग कैरेक्टर है, है ना? तो जैसे अ, मृत्युंजय है, राधे है रणजीत देसाई की।
बिल्कुल। हम्म। हाँ।
और
अरे मैं तुम्हें बताऊं, मैंने कुछ सालों पहले, मतलब कर्ण से तो साहित्यकारों को इतना लगाव है, फैसिनेशन है, कि मैंने एक इंग्लिश में किताब पढ़ी थी, कर्णाज वाइफ, कृष्णा कने या कविता कने किसी ने लिखी थी, और वो कर्ण की वाइफ जिसके बारे में तो अदरवाइज मुझे जानकारी नहीं थी, उसके व्यू पॉइंट से कर्ण का life, and which was a very fascinating book to read as well.
<laughs> अच्छा, अच्छा।
हाँ हाँ, I am sure, I am sure.
तो you know actually you know Anjana, मैं तुमको एक कन्फेशन है कि जब मैं छोटी थी, I mean in my younger days, मुझे कर्ण बिल्कुल पसंद नहीं था।
हाँ।
You know black and white का जमाना था, you know good and bad बहुत ही क्लियर डिस्टिंक्शन थे, तो कर्ण कभी भी मुझे ठीक नहीं बैठा। I had a lot of problems with this character, but मुझे as I age and as I mature and थोड़ी रियलिटी समझ में आने लगी तो कर्ण भी थोड़ा बहुत अच्छा लगने लगा। पर दिनकर जी के कर्ण को पढ़ने के बाद तो I mean he is a shining hero. I mean किसी ने जो ऐसा ओड किसी कैरेक्टर पे I think किसी ने कभी नहीं लिखा होगा जो दिनकर जी ने कर्ण के लिए लिखा है।
हाँ, और इस कविता को पढ़ने के बाद ये भी लगता है कि और भी बहुत सारे जो कैरेक्टर्स थे जिनको हम ब्लैक एंड व्हाइट में देखते थे कि ये अच्छे हैं या बुरे हैं, वो भी थोड़ा नजरिया हमारा बदलता है, बदल बदलने का प्रयास दिनकर जी ने करा है।
सही बात है।
जैसे कि दुर्योधन, जिस जो कि उन्होंने सुयोधन करके संबोधित किया है, और द्रोणाचार्य है ना, परशुराम जी, तो इन सब के भी अलग पर्सपेक्टिव से उन्होंने प्रेजेंट किया है अ, कि भाई इनके भी शेड्स हैं कैरेक्टर में, है ना।
हाँ। ऑफ कोर्स, ऑफ कोर्स। हाँ। खैर ये बात मुझे हमेशा बड़ी इंटरेस्टिंग लगी है कि जो हमारे पुराणों की कहानियाँ हैं और हमारी प्राचीन जो स्मृतियाँ हैं उसमें ये एब्सोल्यूट ब्लैक और व्हाइट का कॉन्सेप्ट नहीं है। हर कैरेक्टर जो विलन भी सो कॉल्ड जो एपिक में होता है, चाहे वो रावण हो चाहे दुर्योधन हो, उसमें भी अच्छी क्वालिटीज दिखाई गई हैं और जो प्रोटैगनिस्ट है उसकी भी कुछ कमजोरियों को दिखाया गया है। तो I guess मानव स्वरूप का ये अंश है कि हम में अच्छा बुरा दोनों रहता है और उसका बैलेंस ही हम ढूंढते हैं हमेशा।
बिल्कुल हाँ। हाँ, और आश्चर्य की बात यह है कि महाभारत जो कि युगों पहले अ, के समाज पर आधारित है, फिर ये जो Rashmi Rathi है जो कि पचास साल से भी ज्यादा पहले लिखी गई है, ऑलमोस्ट सत्तर साल है ना पहले लिखी गई है, और आज मतलब इसकी जो है कालजयी, इसकी एप्लीकेबिलिटी युगों से है, है ना।
हम्म। हम्म।
और हाँ, और व्यक्ति पर, समाज पर और राजनीति पर, हर मतलब क्षेत्र में ये बिल्कुल एप्लीकेबल है।
सही बात है। एक्चुअली बिल्कुल बिल्कुल सही कहा तुमने अंजना। इनफैक्ट ये पिछले कुछ दिनों से जब से हमने Rashmi Rathi पे डिसीजन लिया, अ, मैं थोड़ा बहुत दिनकर जी के बारे में तुमने भी कुछ शेयर किया और कुछ पढ़ा देखा, तो उनकी जो कविताएँ थी वो जन चेतना को झकझोरने वाली कविताएँ थी। और हाल वो लेते थे जो उनका जो you know पर कैरेक्टर और जो सिनारियो था वो, वो शायद पुरानी एपिक से लिया हो, पर जो बातें थी वो आज के संदर्भ में करते थे।
हाँ। हाँ हाँ हाँ,
तो Rashmi Rathi भी उनका जो है वो उस जमाने से वो उनका जो नए भारत का सपना और दलितों के साथ जो अन्याय हो रहा है उसका एक, you know Karna is a is a character that depicts कि ये जो जन्म और जाति के कारण जो अन्याय होता है और जो मेरिट को नहीं रिकॉग्नाइज करते हैं और लोगों को एक्सक्लूड किया जाता है बिना किसी उनकी गलती या कमी के, और, और ये कितनी, I mean ये पूरे समाज को कितनी के लिए हानिकारक है।
गलती के, हाँ। हाँ।
तो ये बहुत ही आज के संदर्भ में भी बहुत ही उपयुक्त है।
हम्म।
हाँ तो चलो अब सुनाओ ये प्रथम सर्ग, बहुत सुनने को दिल जो है आतुर है, सुनाओ।
चलो।
जय हो जग में जले जहाँ भी नमन पुनीत अनल को, जिस नर में भी बसे हमारा नमन तेज को बल को। किसी वृंत पर खिले विपिन में पर नमस्य है फूल, सुधी खोजते नहीं गुणों का आदि शक्ति का मूल। ऊंच नीच का भेद न माने वही श्रेष्ठ ज्ञानी है, दया धर्म जिसमें हो सबसे वही पूज्य प्राणी है। क्षत्रिय वही भरी हो जिसमें निर्भयता की आग, सबसे श्रेष्ठ वही ब्राह्मण है हो जिसमें तप त्याग। तेजस्वी सम्मान खोजते नहीं गोत्र बतला के, तेजस्वी सम्मान खोजते नहीं गोत्र बतला के, पाते हैं जग से प्रशस्ति अपना करतब दिखला के। हीन मूल की ओर देख जग गलत कहे या ठीक, वीर खींच कर ही रहते हैं इतिहासों में लीक। जिसके पिता सूर्य थे, माता कुंती सती कुमारी, उसका पलना हुई धार पर बहती हुई पिटारी। सूतवंश में पला चखा भी नहीं जननी का क्षीर, निकला कर्ण सभी युवकों में तब भी अद्भुत वीर। तन से समर शूर, मन से भावुक स्वभाव से दानी, जाति गोत्र का नहीं शील का पौरुष का अभिमानी। ज्ञान ध्यान शस्त्रास्त्र शास्त्र का कर सम्यक अभ्यास, अपने गुण का किया कर्ण ने आप स्वयं सुविकास। अलग नगर के कोलाहल से, अलग पुरी पुरजन से, कठिन साधना में उद्योगी लगा हुआ तन मन से। निज समाधि में निरत सदा निज कर्मठता में चूर, वन्य कुसुम सा खिला कर्ण जग की आँखों से दूर। नहीं फूलते कुसुम मात्र राजाओं के उपवन में, नहीं फूलते कुसुम मात्र राजाओं के उपवन में, अमितवार खिलते वे पुर से दूर कुंज कानन में। समझे कौन रहस्य, समझे कौन रहस्य प्रकृति का बड़ा अनोखा हाल, गुदड़ी में रखती चुन चुन कर बड़े कीमती लाल। जलद पटल में छिपा किंतु रवि कब तक रह सकता है, जलद पटल में छिपा किंतु रवि कब तक रह सकता है, युग की अवहेलना शूरमा कब तक सह सकता है। पाकर समय एक दिन आखिर उठी जवानी जाग, फूट पड़ी सबके समक्ष पौरुष की पहली आग। रंगभूमि में अर्जुन था जब समा अनोखा बांधे, बढ़ा भीड़ भीतर से सहसा कर्ण शरासन साधे।
कहता हुआ, तालियों से क्या रहा गर्व में फूल? अर्जुन, तेरा सुयश अभी क्षण में होता है धूल। तूने जो जो किया उसे मैं भी दिखला सकता हूँ, चाहे तो कुछ नई कलाएँ भी सिखला सकता हूँ। आँख खोल कर देख कर्ण के हाथों का व्यापार, फूले सस्ता सुयश प्राप्त कर उस नर को धिक्कार। इस प्रकार कह लगा दिखाने कर्ण कलाएँ रण की, सभा स्तब्ध रह गई गई रह आँख टंगी जन जन की। मंत्र मुग्ध सा मौन चतुर्दिक जन का पारावार, गूंज रही थी मात्र कर्ण की धनवा की टनकार। फिरा कर्ण त्यों साधु साधु कह उठे सकल नर नारी, राजवंश के नेताओं पर पड़ी विपद अति भारी। द्रोण भीष्म अर्जुन सब भी के सब हो रहे उदास, एक सुयोधन बड़ा बोलते हुए वीर शाबाश। द्वंद्व युद्ध के लिए पार्थ को फिर उसने ललकारा, अर्जुन को चुप ही रहने का गुरु ने किया इशारा। कृपाचार्य ने कहा, सुनो हे वीर युवक अनजान, भरतवंश अवतंस पांडु की अर्जुन है संतान। क्षत्रिय है, ये राजपुत्र है, यूँ ही नहीं लड़ेगा, जिस दिस से हाथ आ पाई में कैसे कूद पड़ेगा। अर्जुन से लड़ना हो तो मत कहो सभा में मौन, नाम धाम कुछ कहो, बताओ कि तुम जाती हो कौन। जाति हाय री जाति, कर्ण का हृदय क्षोभ से डोला। कुपित सूर्य की ओर देख वह वीर क्रोध से बोला, जाति जाति रटते जिनकी पूंजी केवल पाषंड, मैं क्या जानूं जाति, जाति हैं ये मेरे भुजदंड। ऊपर सिर पर कनक छत्र भीतर काले के काले, शर्माते हैं नहीं जगत में जाति पूछने वाले। सूत पुत्र हूँ मैं, सूत पुत्र हूँ मैं, लेकिन थे पिता पार्थ के कौन। साहस हो तो कहो, ग्लानि से रह जाओ मत मौन। मस्तक ऊँचा किए जाति का नाम लिए चलते हो, मस्तक ऊँचा किए जाति का नाम लिए चलते हो, पर अधर्ममय शोषण के बल से सुख में पलते हो। अधम जातियों से थर थर कांपते तुम्हारे प्राण, छल से मांग लिया करते हो अंगूठे का दान।
पूछो मेरी जाति शक्ति हो तो मेरे भुजबल से, रवि समाज दी पित ललाट से और कवच कुंडल से। पढ़ो उसे जो झलक रहा है मुझमें तेज प्रकाश, मेरे रोम रोम में अंकित है मेरा इतिहास। अर्जुन बड़ा वीर क्षत्रिय है तो आगे वह आवे, क्षत्रियत्व का तेज जरा मुझको भी तो दिखलावे। अभी छीन इस राजपुत्र के कर से तीर कमान, अपनी महाजाति की दूँगा मैं तुमको पहचान। कृपाचार्य ने कहा, वृथा तुम क्रुद्ध हुए जाते हो, साधारण सी बात उसे भी समझ नहीं पाते हो। राजपुत्र से लड़े बिना होता हो अगर अकाज, अर्जित करना तुम्हें चाहिए पहले कोई राज। कर्ण हतप्रभ हुआ तनिक मन ही मन कुछ भरमाया, सह न सका अन्याय सुयोधन बढ़कर आगे आया। बोला, बड़ा पाप है करना इस प्रकार अपमान, उस नर का जो दीप रहा हो सचमुच सूर्य समान। मूल जानना बड़ा कठिन है नदियों का, वीरों का, धनुष छोड़कर और गोत्र क्या होता रणधीरों का। पाते हैं सम्मान तपोबल से भूतल पर शूर, जाति जाति का शोर मचाते केवल कायर क्रूर। किसने देखा नहीं कर्ण जब निकल भीड़ से आया, अनायास आतंक एक संपूर्ण सभा पर छाया। कर्ण भले ही सूत पुत्र हो अथवा श्वपत चमार, मलिन न मगर इसके आगे हैं सारे राजकुमार। करना क्या अपमान ठीक है इस अनमोल रतन का, मानवता की इस विभूति का, धरती के इस धन का। बिना राज्य यदि नहीं वीरता का इसको अधिकार, तो मेरी यह खुली घोषणा सुने सकल संसार। अंग देश का मुकुट कर्ण के मस्तक पर धरता हूँ, अंग देश का मुकुट कर्ण के मस्तक पर धरता हूँ, एक राज्य इस महावीर के हित अर्पित करता हूँ। रखा कर्ण के सिर पर उसने अपना मुकुट उतार, गूंजी रंग भूमि में दुर्योधन की जय जयकार। कर्ण चकित रह गया, कर्ण चकित रह गया सुयोधन की इस परम कृपा से। फूट पड़ा मारे कृतज्ञता के भर उसे भुजा से। दुर्योधन ने हृदय लगाकर कहा, बंधु हो शांत, मेरे इस क्षुद्रोपहार से क्यों होता उद्भ्रांत। किया कौन सा त्याग अनोखा दिया राज यदि तुझको, अरे धन्य हो जाए प्राण तू ग्रहण करे यदि मुझको।
कर्ण और गल गया, हाय मुझ पर भी इतना स्नेह। वीर बंधु, हम हुए आज से एक प्राण दो देह। भरी सभा के बीच आज तूने जो मान दिया है, भरी सभा के बीच आज तूने जो मान दिया है, पहले पहल मुझे जीवन में जो उत्थान दिया है। उऋण भला होऊँगा उससे चुका कौन सा दाम। कृपा करें दिनमान कि आऊँ तेरे कोई काम। घेर खड़े हो गए कर्ण को मुदित मुग्ध पुरवासी। होते ही हैं लोग शूरता पूजन के अभिलाषी। चाहे जो भी कहे द्वेष, ईर्ष्या, मिथ्या, अभिमान, जनता निज आराध्य वीर को पर लेती पहचान। लगे लोग पूजने कर्ण को कुमकुम और कमल से, रंग भूमि भर गई चतुर्दिक पुल का कुल कलकल से। विनय पूर्ण प्रतिवंदन में जो झुका कर्ण सविशेष, जनता विकल पुकार उठी जय महाराज अंगेश। महाराज अंगेश तीर सा लगा हृदय में जाके। विफल क्रोध में कहा भीम ने और नहीं कुछ पाके। हाय की झाड़े पूछ, हाय की झाड़े पूछ, आज तक रहा यही तो काज। सूत पुत्र किस तरह चला पाएगा कोई राज? दुर्योधन ने कहा, भीम, झूठे बकबक करते हो, कहलाते धर्मज्ञ द्वेष का विश्मन में धरते हो। बड़े वंश से क्या होता है, खोटे हो यदि काम। नर का गुण उज्जवल चरित्र है, नहीं वंश धनधाम। सचमुच ही तो कहा कर्ण ने, तुम ही कौन हो बोलो। जन्मे थे किस तरह, ज्ञात हो तो रहस्य ये खोलो। अपना अवगुण नहीं देखता जब जगत का हाल, निज आँखों से नहीं सूझता सच है अपना भाल। कृपाचार्य आ पड़े बीच में बोले, छी ये क्या है, तुम लोगों में बची नाम को भी क्या नहीं हया है। चलो चले घर को, देखो होने को आई शाम, थके हुए होगे तुम सब, चाहिए तुम्हें आराम। रंगभूमि से चले सभी पुरवासी मोद मनाते, कोई कर्ण पार्थ का कोई गुण आपस में गाते। सबसे अलग चले अर्जुन को लिए हुए गुरु द्रोण, कहते हुए पार्थ पहुँचा यह राहु नया फिर कौन।
जन्मे नहीं जगत में अर्जुन कोई प्रतिबल तेरा। जन्मे नहीं जगत में अर्जुन कोई प्रतिबल तेरा। टंगा रहा है एक इसी पर ध्यान आज तक मेरा। एकलव्य से लिया अंगूठा, एकलव्य से लिया अंगूठा, कढ़ी न मुख से आह। रखा चाहता हूँ निष्कंटक बेटा तेरी राह। मगर आज जो कुछ देखा उससे धीरज हिलता है। मुझे कर्ण में चरम वीरता का लक्षण मिलता है। बढ़ता गया अगर निष्कंटक यह उद्भट भट बाल, अर्जुन तेरे लिए कभी वह हो सकता है काल। सोच रहा हूँ क्या उपाय मैं इसके साथ करूँगा। इस प्रचंडतम धूमकेतु का कैसे तेज हरूँगा। शिष्य बनाऊँगा न कर्ण को, ये निश्चित है बात। रखना ध्यान विकट प्रतिभटका पर तू भी है तात। रंगभूमि से लिए कर्ण को कौरव शंख बजाते, चले झूमते हुए खुशी में गाते मौज मनाते। कंचन के युग शैल शिखर सम सुगठित सुघर सुवर्ण, गल बाही दे चले परस्पर दुर्योधन और कर्ण। बड़ी तृप्ति के साथ सूर्य शीतल अस्ताचल पर से चूम रहे थे अंग पुत्र का स्निग्ध सुकोमल कर से। आज न था प्रिय उन्हें दिवस का समय सिद्ध अवसान। विरम गया क्षण एक क्षितिज पर गति को छोड़ विमान। और हाय रनिवास चला वापस जब राजभवन को, सबके पीछे चली एक विकला मसोसती मन को। उजड़ गए हों स्वप्न की जैसे हार गई हो दांव, नहीं उठाए भी उठ पाते थे कुंती के पांव।
तो हेमा, जो ये प्रथम सर्ग तुमने पढ़कर सुनाया, इसे सुनकर दिल आज फिर भर आया, क्योंकि हर लाइन इतनी ज्यादा पावरफुल है। जैसे सुनो ये ये पंक्तियाँ सुनो। मस्तक ऊँचा किए जाति का नाम लिए चलते हो, पर अधर्ममय शोषण के बल से सुख में पलते हो। तुमको नहीं लगता ये लाइन हम पर भी एप्लीकेबल है आज हजारों साल बाद महाभारत के? हम भी अपने मतलब निजी जीवन में, रोजमर्रा के जीवन में इस तरह के छोटे छोटे अधर्ममय शोषण करके सुख में पलते ही हैं, है ना?
सही बात है। जो जो एक एक्सप्लॉइटेटिव टेंडेंसी है सो, जो करंट सोशल ऑर्डर में, और हम सब कहीं ना कहीं जाने अनजाने में उसके भागीदार हैं। आ, तो ये तो सच है। तो एक एक संवाद जो इसमें, जो एक एक प्रश्न कर्ण ने किया और और जो एक एक सॉरी जवाब समाज के ठेकेदार जो कि राजगुरु या उन्होंने किया, I mean they could not defend their position.
हाँ।
और uh, तो बहुत ही I mean it's it's just beautiful.
बहुत ज्यादा, बहुत ज्यादा। हम्म।
और अंजना, ये तो सिर्फ प्रथम सर्ग तो एक छोटी सी झलकी है जो आगे आने वाले संदर्भ और संवाद है। इनफैक्ट अगले हफ्ते जो तुम हमको सुनाने वाली हो, मैं तो बहुत बहुत उत्सुक हूँ उसको सुनने के लिए।
हाँ, परशुराम के साथ जो कर्ण का जो कुछ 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 महीने बीते थे ज्ञान के, ज्ञान अर्जन के, बहुत ही वो भी बहुत ज्यादा मूविंग है वो।
बहुत सुंदर। हाँ, भावुक, हाँ, भावुक कर देने वाला है और और सोचने पे मजबूर करने वाला है।
बहुत बहुत।
तो चलो आ, आ, अब हम जल्दी जल्दी आ, अगले बार के लिए इंतजार करते हैं, और तब तक के लिए मैं हेमा,
हाँ। और मैं अंजना आपसे विदा लेते हैं। बाय।
बाय।